सीधे बैंक खाते में पैसा भेजेगी। 300 यूनिट तक बिजली मुफ्त मिलेगी और ज्यादा बिजली पैदा होगी वो सरकार खरीद लेगी।
जी हाँ दोस्तों, पीएम सूर्य घर योजना के अंदर आप अपने घरों पर सोलर इंस्टॉल करा सकते हो, जिसमें कि जो भी खर्च आएगा उसका अठहत्तर हज़ार रुपये तक का आप सभी को गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी के तौर पर पैसे मिलने वाले हैं। इसी के साथ में 300 यूनिट आपको हर महीने बिजली जो मुफ्त गवर्नमेंट की तरफ से दी जा रही है उसका भी बेनिफिट आप ले सकते हो। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करने से लेकर के सब्सिडी आपको कैसे मिलेगी पूरा का पूरा प्रोसेस हम लाइव देखने वाले हैं। सबसे पहले तो P M Suryaghar dot G O V dot in जो इसका ऑफिशियल पोर्टल है, इसका जो लिंक है हमने video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। यहाँ पर आप सभी लोग देखोगे कि online apply for rooftop solar ये जो ऑप्शन है दिया गया है, इस पर क्लिक करके हम नया आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने का पूरा प्रोसेस मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। उससे पहले हम देखेंगे एक सब्सिडी स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर आप देखोगे कि जिस तरीके से आपका मंथली एवरेज कंजम्पशन है उसके अकॉर्डिंग आप अपने घरों पर जो सोलर पैनल है वो लगा सकते हो, जिसमें कि यहाँ पर आपको बताया गया है कि अगर आपका जो बिजली का कंजम्पशन है वो डेढ़ सौ यूनिट तक का है तो आप एक से दो किलोवाट कैपेसिटी का जो सोलर है वो आप अपने घर पे इंस्टॉल करा सकते हो। वहीं अगर आपका कंजम्पशन तीन सौ यूनिट तक का है तो दो से तीन किलोवाट का जो सोलर है वो आप लगवा सकते हो। तीन सौ से ज्यादा अगर आपका कंजम्पशन है तो यहाँ पर तीन किलोवाट से अब आप जा सकते हो। मैक्सिमम आप सभी को सेवेंटी एट थाउजेंड रुपीज का जो सब्सिडी है वो इस योजना के अंदर मिलने वाली है। सोलर को कैसे इंस्टॉल कराना है उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। तो होम पेज पर आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है अप्लाई फॉर रूफटॉप सोलर, हमें इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर लॉगिन का पेज आता है, तो लॉगिन अभी हम लोगों ने रजिस्टर नहीं किया है। सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन की टैब पे क्लिक करेंगे। अपना जो स्टेट है वो हमें यहाँ पर सिलेक्शन करना है। सेलेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप सभी को कई सारी कंपनियों के नेम देखने को मिल जाते हैं जो बिजली को सप्लाई करते हैं। आपको अपने बिल पर जो भी मेंशन है वो सिलेक्शन करना है। इसके बाद में अपना जो कंज्यूमर नंबर है यानी कि बिजली का बिल पे जो नंबर आपका मेंशन किया गया है वो यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में आपको नेक्स्ट की टैब पे क्लिक करना है, अपना फोन नंबर इंटर करना है, जो कैप्चा कोड दिखाया गया वो सेम यहाँ पर एंटर करना है। Then आपको सबमिट की टैब पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि हमारा जो अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है। अब इसके जरिए हमें लॉगिन की टैब पे क्लिक करके लॉगिन करना है। तो हमें फॉर्म को फिल करने के लिए प्रोसीड की टैब पे क्लिक करना है। Then आप सभी के सामने apply for rooftop solar installation कुछ इस तरीके का पेज आएगा, जहां पर आप सभी को जिस तरीके से आप सभी के बिजली के बिल पर डिटेल है कुछ उसी तरीके से आप सभी को ये जो फॉर्म है वो फिल करना है। तो आप सभी के पास में अगर आपका बिजली का बिल नहीं है तो आप ऑनलाइन आज की डेट में पोर्टल के थ्रू डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहले तो आप सभी को अपना जो नेम है जैसा इलेक्ट्रिसिटी बिल पर है सेम एंटर करना है। कैटेगरी के सेक्शन में आना है, जिस भी कास्ट से आप हो कैटेगरी में यहाँ पर आपको सिलेक्शन करना है। इसके बाद में आप सभी को एड्रेस ऑफ प्रीमिसेस फॉर इंस्टॉलेशन की टैब पे क्लिक करना है। तो जो भी आपके घर का एड्रेस है उसी तरीके से आप सभी को यहाँ पर इंटर करना है। एड्रेस लाइन टू और विलेज का जो नेम है कुछ इस तरीके से इंटर करना है। यहाँ पर सिटी का जो नेम है आप इंटर करोगे, अपने एरिया का जो पिन कोड है उसको आपको इंटर कर देना है। देन आप सभी को सेकंड जो सेक्शन मिलता है जहां पर इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन जो कंपनी है उसकी जो डिटेल है ऑटोमेटिक यहाँ पर फिच होकर के आ चुकी है। यहाँ पर आप सभी को जो डिवीजन है इस टैब पे क्लिक करना है। आपके एरिया के जो डिवीजन होंगे लिस्ट आ जाएगी, आपको सिलेक्शन करना है। यहाँ पर आपको बताना है सेंसर लोड, जितना भी लोड आप सभी के इलेक्ट्रिसिटी बिल पर मौजूद है उसी तरीके से आपको इंटर करना है। आप सभी को सोलर रूफटॉप डिटेल के सेक्शन में आना है। सबसे पहले तो आप सभी लोग जैसे कि घरेलू सोलर इंस्टॉल कर रहे हो तो रेसिडेंशियल वाला जो ऑप्शन है इसको आपको सेलेक्ट करना है और click for solar rooftop calculator. Then आप सभी के सामने जो कैलकुलेटर मैंने शुरुआत में दिखाया था सेम उसी तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर आप अपनी जो स्टेट है सेलेक्ट करोगे। देन आप सभी को अपनी जो कैटेगरी है जैसे कि रेसिडेंशियल पर अभी ये जो बेनिफिट है वो मिल रहा है तो यहाँ पर हम सिलेक्शन करेंगे। आपको जो मंथली एवरेज बिल है वो कितना आता है, तो सपोज करते हैं सेवन हंड्रेड रुपीज़ हमारा मंथली एवरेज बिल आता है। यहाँ पर रूफ टॉप के लिए आपके पास में एरिया कितना है, तो यहाँ पर फीट्स में पूछा जा रहा है तो हम यहाँ पर टाइप कर देंगे एक हज़ार स्क्वायर फीट हमारे पास में है जिसपे हम सोलर इंस्टॉल करा सकते हैं। यहाँ पर अपनी तरफ से इन्वेस्टमेंट आप कितना कर सकते हैं, तो मैं तो बोल देता हूँ भाई मेरे पास पंद्रह हज़ार रुपये हैं जो कि मैं सोलर लगाने के लिए दे सकता हूँ। अब आपसे ये भी पूछा जाता है कितनी कैपेसिटी का आप सोलर लगवाना चाहते हैं, तो चलो दो किलो वाट हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं। आपका जो मीटर पर सेंसन लोड है वो कितना है, तो हम मान लेते हैं एक किलो वाट हमारा जो सेंसन लोड है। कैलकुलेट की टैब पे आप क्लिक करोगे देन आप देखोगे कि हमारे सामने एक पेज आ चुका है जहां पर आपको ये देखने को मिल जाता है कितना एस्टिमेटेड प्रोजेक्ट की कॉस्ट होगी। अभी हमने केवल एक किलो वाट का जो सोलर है उसके लिए अभी हमने कैलकुलेट किया है। यहाँ पर ड्रैग करने का ऑप्शन दिया गया है इस तरीके से दो किलो वाट पर कितना आपको बेनिफिट मिलने वाला है, तीन किलो वाट कितना हमें गवर्नमेंट की तरफ से इस पर सब्सिडी मिलेगी यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर आप सभी लोग ये देखोगे कि फाइनल आपको कितना पैसा अपने पास से इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत होगी। यहाँ पर आपको साठ हज़ार रुपये का गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी मिलने वाला है दो किलो वाट का अगर आप सोलर इंस्टॉल करते हो। कितना रूफटॉप एरिया आपको ज़रूरत पड़ेगी, यहाँ पर आप देखोगे कि 200 स्क्वायर फीट की आपको ज़रूरत होगी। कितनी आपकी फाइनेंशियल सेविंग होने वाली है आप यहाँ पर देख सकते हो। डेली के आपको पच्चीस सौ रुपये का जो फाइनेंशियल सेविंग है वो होने वाला है। यहाँ पर आप सभी को जितने भी किलोवाट की कैपेसिटी का सोलर चाहिए यहाँ पर प्रपोजेड सोलर पैनल के सेक्शन में आप सभी को वो किलोवाट आपको इंटर करना है। यहाँ पर कोई भी पहले से सोलर आपके घर पर बिल्डिंग पर पहले से अगर कुछ इंस्टॉल है, कितने किलोवाट का अगर है तो आप बता सकते हो, नहीं है तो इसको आप स्किप भी कर सकते हो। इसके बाद में लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड की टाइप पे आना है। यहाँ पर आप सभी का जो बिल्डिंग है, घर है, कहाँ पर लोकेटेड है, कुछ इस तरीके से ड्रैग ड्रॉप करके अपने घर का जो एग्जैक्ट लोकेशन है यहाँ पर आपको पिन कर देना है। यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट की टैब पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि एप्लीकेशन फॉर्म में हम सेकेंड पेज पर आ चुके हैं। जो भी फर्स्ट पेज पर आपने इंफॉर्मेशन दर्ज की है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती हैं।
यहाँ पर आप सभी को बोला जा रहा है कि इलेक्ट्रिसिटी बिल की जो कॉपी है वो आपको अपलोड करना है। जेपीजे पीडीएफ फॉर्मेट में आप ये जो फाइल है अपलोड कर सकते हो। चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करोगे और जहाँ पर भी आपने सेव करके रखा है सिलेक्शन करना है और इस तरीके से आप देखोगे कि हमारी जो फाइल है वो अपलोड हो चुकी है। आपको यहाँ पर ये जो इन्फॉर्मेशन है सेव के ऑप्शन पे क्लिक करके सेव कर लेना है। Then आप सभी को फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर पॉपअप में ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि हमने सोलर इंस्टॉल कराने की जो रिक्वेस्ट है वो हमने दर्ज कर ली है। यहाँ पर हमारे सामने application has been successfully submitted का जो मैसेज है वो आ जाता है। इसी के साथ में आप सभी को बोला जा रहा है कि सब्सिडी को रिसीव करने के लिए आपको अपना जो बैंक अकाउंट डिटेल है वो यहाँ पर दर्ज करने की जरूरत होगी। तो यहाँ पर आपको गो टू बैंक डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट की जो डिटेल्स हैं, सबसे पहले जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है बैंक नेम यहाँ पर आपको सिलेक्शन करना है। ये जो डिटेल है आपके पासबुक पर मिल जाएंगी। अपना जो अकाउंट नंबर है यहाँ पर आपको फिल करना है। Then आप सभी को यहाँ पर कैंसिल चेक या फिर पासबुक को अपलोड करने के लिए बोला जाता है, जिसका जो मैक्सिमम साइज है वो टू एम बी होना चाहिए। इसके बाद में सबमिट टू MNRE इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमने बैंक की जो डिटेल्स है वो भी सक्सेसफुली दर्ज कर लिया है। अब इस तरीके से हमारी जो एप्लीकेशन है वो सेव हो चुकी है। ये जो एप्लीकेशन है ये वेरिफिकेशन के लिए जा चुकी है। आप लोग ईमेल बॉक्स अपना ओपन करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे पीएम सूर्य घर योजना का जो पोर्टल है उसके थ्रू आपके ईमेल में एप्लीकेशन की जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप है वो सेंड की गई है, जिसमें कि आप सारी की सारी डिटेल देख सकते हो। कितने किलोवाट का जो सोलर है वो आपने इंस्टॉल करने के लिए रिक्वेस्ट दी है। आप यहाँ पर देखोगे कि ये जो रिक्वेस्ट है ये वेरिफिकेशन के लिए जा चुकी है मध्यांचल विद्युत वितरण लिमिटेड के पास में। आपके केस में अगर कोई दूसरा ऑर्गेनाइजेशन है, बिजली कोई दूसरा कंपनी सप्लाई करता है तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर जो भी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट है सप्लाई करता है जो बिजली, उनके द्वारा आपके घर का जो वेरिफिकेशन है वो किया जाएगा। आपके घर पर भी वो लोग आ सकते हैं। एक बार वेरिफिकेशन होने के बाद में आप सभी को जो सब्सिडी का जो अमाउंट है वो पोर्टल के अंदर अगर आप लॉगिन करोगे तो डाउनलोड ई टोकन के सेक्शन में आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो कि जितनी भी सब्सिडी के लिए आप एलिजिबल हो गए वो आप सभी को एक लेटर मिल जाएगा। जैसे कि मैंने एक किलो वाट का जो सोलर है वो अपने घर पर इंस्टॉल करने के लिए रिक्वेस्ट दी हुई है, तो यहाँ पर तीस हज़ार रुपये की जो सब्सिडी है हम इसके लिए एलिजिबल हो चुके हैं। नीचे की तरफ आप देखोगे तो टोकन आईडी वगैरह आपकी यहाँ पर मेंशन की गई है। तो इस तरीके से आपको लेटर मिलने के बाद में आप यहाँ पर पोर्टल के अंदर फैसिलिटी अप्रूवल के सेक्शन में आओगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप आपको मिली थी उसके अंदर आप देखोगे कि वेरिफिकेशन की जो रिपोर्ट है वो भी यहाँ पर लग चुकी है। यहाँ पर जिस डेट में आपका वेरिफिकेशन घर पे किया गया है आप यहाँ पर मेंशन देख सकते हो। सोलर इंस्टॉल किस लोकेशन पे होना है यहाँ पर आपको दिखाया गया है। अब आपको करना क्या है, ये डॉक्यूमेंट आपको मिलने के बाद में आपको खुद से ही जो वेंडर्स हैं जो सोलर इंस्टॉल करने का काम करते हैं उनसे आपको संपर्क करना है। अब यहाँ पर ऐसा नहीं कि आप फिजिकली जाकर के किसी वेंडर से संपर्क करो। गवर्नमेंट ने जितने भी वेंडर्स को अलोकेट किया है उनकी जो लिस्ट है इस पोर्टल पर आपको मिल जाएगी, जिसमें कि पहला जो सेक्शन आपको यहाँ पर दिया गया है इम्पैनल्ड वेंडर्स इन माई एरिया, इस ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि वेंडर्स की एक पूरी लिस्ट आपको देखने को मिल जाती है, जिसमें कि जिस भी वेंडर से आप अपने घर पर सोलर इंस्टॉल कराना चाहते हो यहाँ पर आप उसके पास में जो रिक्वेस्ट है दर्ज कर सकते हो। उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल भी आपको यहाँ पर दी गई है। अगर आप अपनी लोकेशन के एरिया के हिसाब से यहाँ पर सर्च करना चाहो तो अपने एरिया का नेम लिख करके आप जैसे ही सर्च करोगे तो आपके एरिया में डेडिकेटेड जो वेंडर्स होंगे उनकी जो लिस्ट है वो आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो किलो वाट का अगर आप लगाते हो तो कितना खर्चा आएगा, एक किलो वाट का लगाते हो कितना खर्चा आएगा। तो इस तरीके से आप सारे ही वेंडर्स में से पहचान कर सकते हो। दिए गए नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी सोलर को इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है कॉन्टैक्ट मी का, इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपनी जो रिक्वेस्ट है वो डिजिटल तरीके से इन वेंडर्स के पास में सेंड कर सकते हो। इनके पास में रिक्वेस्ट रिसीव होगी तो उनकी तरफ से आपसे कॉन्टैक्ट किया जाएगा। आप सभी को यहाँ पर सबमिट इंस्टॉलेशन डिटेल के टैब पे आना है। यहाँ पर सब्सिडी का जो अमाउंट है इसको पाने के लिए आपको वेंडर की जो डिटेल्स है, जिसने भी आपके घर पर सोलर इंस्टॉल किया है उसकी जो डिटेल्स है यहाँ पर आकर के सबमिट करना होगा। जिस भी वेंडर ने आपके घर पर सोलर इंस्टॉल किया है उसका यहाँ पर ड्रॉप डाउन से नेम सेलेक्ट करना है। इसी के साथ में एक डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर अपलोड करने के लिए बोला गया है, जो कि डॉक्यूमेंट जब इंस्टॉलेशन कंप्लीट होता है उनकी तरफ से एक फॉर्म साइन करके दिया जाता है, जो कि यहाँ पर फॉर्म के सेक्शन में अगर आप आओगे तो एग्रीमेंट विद स्कोप का जो ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन पे क्लिक करके जो फॉर्म है डाउनलोड कर सकते हो। ये जो फॉर्म है जो भी वेंडर आपके घर पर सोलर इंस्टॉल करता है उससे आपको फिलअप कराना है और देन आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। इसके बाद में आपको सेव नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको सोलर का जो इन्वर्टर इंस्टॉल किया गया है उसका जो सीरियल नंबर है, किस ब्रांड का सोलर इंस्टॉल किया गया, कितनी कैपेसिटी का है, यहाँ पर आपको डिटेल्स देना है। इसी के साथ में सोलर का जो पीवी मॉड्यूल होता है, एक मॉड्यूल कितना कैपेसिटी का है, इसी के साथ में टोटल कितनी प्लेट्स लगाई गई हैं, किस मैन्युफैक्चरर के द्वारा बनाई गई हैं, यहाँ पर आपको मेंशन करना है। यहाँ पर जितने भी किलोवाट का आपका सोलर होगा सारी क्वांटिटी आप टोटल यहाँ पर देख सकते हो। देन आप सभी को सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर फोटो भी अपलोड करने के लिए बोली जाती है, जो कि सोलर के साथ में जो आपके छत पर पैनल लगाए गए हैं उनके साथ में अपनी जो फोटो है कैप्चर करना है और यहाँ पर आकर के आपको अपलोड करना है। इसके बाद में डिस्कॉम की तरफ से भी एक सर्टिफिकेट जब इंस्टॉलेशन कंप्लीट होता है जारी किया जाता है, जिसको भी आपको यहाँ पर अपलोड करने के लिए बोला जाता है, वो सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अपलोड करना है। फाइल नंबर यहाँ पर आपको उसका मेंशन करना है और अपलोड करने के बाद में आपको यहाँ पर भी सेव नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद में आप सभी के सामने लास्ट पेज आता है, जहां पर कुछ डिवाइसेस के बारे में पूछा गया है, जैसे कि एमसीबी लगाई गई है, सर्ज प्रोटेक्शन डिवाइस लगाई गई है, तो इन सारी चीज़ों के बारे में यस नो करके आपको जवाब देना है। देन आपको यहाँ पर फाइनल सबमिट का जो ऑप्शन दिखाया गया है इस पर आपको सबमिट करना है। यहाँ पर सबमिट करने के बाद में आप सभी के घर पर एक बार फाइनल इंस्पेक्शन किया जाएगा, जो भी सोलर इंस्टॉल हुआ है। वेरिफिकेशन होने के बाद में आप सभी के घरों पर एक गवर्नमेंट की तरफ से नेट मीटर लगाया जाएगा, जिससे आपके घर में कितनी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हुई है वो मॉनिटर किया जाएगा। इसी के साथ में अगर ज़्यादा बिजली आप जनरेट करते हो तो वो जो इलेक्ट्रिसिटी है आप ग्रिड को सप्लाई कर सकते हो।
तो यहाँ पर मीटर लगने के बाद में आप सभी की जो सब्सिडी है वो आपके बैंक अकाउंट के अंदर आ जाती है। अब अगर आपको फाइनेंशियल सपोर्ट चाहिए सोलर को लगवाने के लिए, जो गवर्नमेंट की तरफ से इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करने का जो ऑप्शन दिया जाता है जिसमें कि आप लोन ले सकते हो, उसके बारे में अगर आपको जानना है या फिर अन्य कोई डाउट आपका है या डिटेल video कोई चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताना। तो इस तरीके से आप सभी लोग पीएम सूर्यघर योजना के अंदर सोलर इंस्टॉल करने की जो रिक्वेस्ट है वो दे सकते हो। सब्सिडी का जो बेनिफिट गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाता है आप इसका बेनिफिट ले सकते हो। अब आप सभी लोगों को ये video है कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना और हम मिलते हैं ऐसे ही एक नए video में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।